महाराष्ट्र के सांगली जिले में 20 जून को हुई नौ लोगों की मौत मामले में नया मोड़ आ गया है। अब ये मामला सामूहिक हत्याकांड का बन गया है, जबकि इससे पहले आत्महत्या का माना जा रहा था। पुलिस जांच में पता चला है कि दो भाइयों के परिवार को एक तांत्रिक और उसके ड्राइवर ने जहर देकर मार डाला। दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस महानिरीक्षक मनोज कुमार लोहिया ने कहा कि हमने एक तांत्रिक और उसके चालक को हत्या के मामले में गिरफ्तार किया है। जांच में पता चला है कि दोनों के कथित तौर पर परिवार के नौ सदस्यों को जहर देकर उनकी जान ली। तांत्रिक ने गुप्त धन खोजने का वादा किया था और इसके एवज में उसने मोटी रकम भी ली थी। जब गुप्त धन नहीं मिला तो वनमोरे भाई तांत्रिक से अपनी रकम वापस मांगने लगे। रुपए वापस ना करने पड़े, इसके लिए तांत्रिक और उसके ड्राइवर ने परिवार को रास्ते से हटाने का प्लान किया। 20 जून को mhaisal गांव में एक किलोमीटर के फासले पर मौजूद दोनों भाइयों के घरों में परिवार के सदस्यों के नौ शव मिले थे। इनमें एक भाई टीचर और दूसरा पशुओं का डॉक्टर था। चलिए अब आपको सिलसिलेवार तरीके से बताते हैं कि इस वारदात को तांत्रिक और ड्राइवर ने कैसे अंजाम दिया। 20 जून को तांत्रिक mhaisal गांव में वनमोरे बंधुओं के घर पहुंचा, जहां तांत्रिक ने छिपे हुए खजाने को खोजने के लिए तंत्र मंत्र का ढोंग शुरू किया। इस दौरान उसने परिवार के सदस्यों को उनके घर की छत पर भेजा, फिर उन्हें एक एक करके नीचे बुलाया और चाय पीने के लिए कहा, जिसमें पहले से कोई जहर मिला हुआ था। इसे पीने के बाद वनमोरे परिवार के लोगों ने बेहोशी के बाद दम तोड़ दिया। इसके बाद आरोपियों ने एक सुसाइड लेटर लिखा, जिसमें छोटे बड़े साहूकारों को मौत का जिम्मेदार ठहराया। पुलिस को दोनों ही घरों से सुसाइड नोट मिले थे। पुलिस जांच के दौरान घटनास्थल में नौ में से सिर्फ एक शव के साथ ही जहर की शीशी मिली थी। साथ ही सुसाइड नोट की जांच में भी पुलिस को गड़बड़ी लगी, क्योंकि आमतौर पर सुसाइड नोट में व्यक्ति पहले कारण लिखता है और फिर लोगों को दोषी ठहराता है। जबकि इस मामले में देखा गया कि कुछ लोगों के नाम सुसाइड नोट की शुरुआत में ही लिख दिए गए थे। वहीं इस बात का भी कहीं जिक्र नहीं किया गया था कि परिवार खुदकुशी करना चाहता था। इस मामले की जब जांच हुई तो पुलिस के सामने असली आरोपी आ गए।